राइवरेली जिले में पुलिस ने 25,000 के 270 रोपी ग्रेफतार कर जेल भेज दिया है महिला को तालाब मेडोगों का मार देने के मामले में फरार चल रहे 2 रोपी को पुलिस ने ग्रेफतार कर लिया है मामला 22 मार्च 2019 के साल उन्थाने का है जब महिला अपने घर से खेद में गई थी और लापता हो गई घरवालों ने खोजबीन की लेकिन कोई पता नहीं चला जिसके बाद 22 मार्च 2019 को साल उन्थाने में महिला के पिता ने नामदर्ज तहरीर दी एक महिने बाद महिला का कंकाल समस्पूर पक्षी बिहार में पाया गया जब से नामदर्ज आरोपी पहलाद और रामसा जीवन फरार चल रहे थे जन्हें आज पुलिश ने ग्रेफतार कर लिया और जेल भेज दिया गया है रायवार एली से यूपी 24 नूज के लिए संदीब मिस्रा की रिपोर्ट